तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं AMC कंपनीज के बारे में, यानी कि एसेट मैनेजमेंट कंपनीज के बारे में। और आज आप देखिए कि इनके stocks में गजब की हमको यहाँ पर तेज़ी देखने को मिल रही है। तो तेज़ी क्यों है, उसके पीछे क्या रीज़न है, वो हम यहाँ पर डिटेल में समझने की कोशिश करने वाले हैं। साथ ही साथ HDFC AMC और आज UTI AMC में एक बड़ी खबर हमको आती हुई देखने को मिल रही है, उसको भी हम डिटेल में समझेंगे, उसके इम्पैक्ट को भी हम यहाँ पर समझने वाले हैं। और आज पूरे सेगमेंट में क्यों तेज़ी है वो भी बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। क्या हमको AMC stocks में बाइंग करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, उसके पीछे क्या रीज़न है, क्या रैशनल है, सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। वीडियो को पूरा देखिएगा, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है। आगे बढ़ने से पहले ऑलरेडी एक वीडियो दोस्तों अपलोड हो चुका है, इसको अगर आपने नहीं देखा है तो इसको जाके ज़रूर देखिएगा। मुथूट फाइनेंस के बारे में हमने यहाँ पर बात करी है, क्यों आज यहाँ पर तेरह परसेंट की भारी गिरावट हुई है, उसके पीछे क्या बड़े कारण हैं, आगे हमको क्या करना चाहिए, क्या स्टॉक में बाइंग करनी है नहीं करनी है, वो सारी स्ट्रेटेजी आपके साथ शेयर करिए, रीज़न डिस्कस किए हैं। तो ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, पूरा आप जाके ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर दोस्तों HDFC AMC के बारे में। और आज आप देखिए करीब ग्यारह बारह परसेंट की गजब की हमको यहाँ पर तेज़ी देखने को मिल रही है। तेज़ी क्यों है, चलिए उसको हम समझते हैं सबसे पहले। तो आज की डेट में देखिए एक बड़ी खबर आ रही है कि HDFC AMC के आज यहाँ पर हमको स्टॉक में ब्लॉक डील होती हुई देखने को मिली है। करीब 5.6% इक्विटी स्टेक यहाँ पर है जो है यहाँ पर उनमें हमको ब्लॉक डील होती हुई देखने को मिली, यानी कि हैंड्स चेंज होते हुए देखने को मिले हैं। तो यहाँ पर मोस्ट लाइकली जो अबरडीन इन्वेस्टमेंट है, जिसका पहले नाम स्टैंडर्ड लाइफ था, उसने यहाँ पर माल बेचा है, ऐसा इस रिपोर्ट के अनुसार बताया जा रहा है। As per news, as per reports यहाँ पर ये खबर आती हुई देखने को मिल रही है कि जो स्टैंडर्ड लाइफ है उसने करीब 5.6% इक्विटी स्टेक यहाँ पर बेचे हैं आज के दिन में। अब हमने हमेशा देखा है कि जब भी कोई बड़ा स्टेक सेल होता है किसी भी कंपनी में तो उसका स्टॉक प्राइस जनरली हमको गिरता हुआ देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पर उल्टा क्यों हुआ है? तो यहाँ पर दोस्तों मोस्ट प्रोबेबली खरीदारी अच्छी खासी हुई है, मतलब यहाँ पर चेंज हैंड्स हुए हैं, तो यहाँ पर अच्छी खासी बाइंग हमको होती हुई देखने को मिल रही है। और ये जो है कहीं ना कहीं एज पर रिपोर्ट्स बताया जा रहा था कि एक ओवरहैंग था, यहाँ पर एक सप्लाई ओवरहैंग था जो यहाँ पर वेट कर रहे थे निकलने का, और यहाँ पर खरीदार बैठे हुए थे HDFC AMC को खरीदने के लिए। तो जैसे ही ये स्टॉक गिरा, आज यहाँ पर हैवी बाइंग होती हुई हमको देखने को मिली। किसने खरीदा इसके डिटेल अभी नहीं है, लेकिन डेफिनेटली यहाँ पर खरीदा ज़रूर है, तभी स्टॉक भागा है, वरना स्टॉक गिरता ही है। आप मान के चलिए नाइन्टी परसेंट केसेस में यहाँ पर अगर स्टेक अच्छे खासे सेल होते हैं ओपन मार्केट में तो स्टॉक गिरता ही गिरता है, लेकिन आज गिरा है तो यहाँ पर बाइंग भी डेफिनेटली हुई है और इसी वजह से स्टॉक में तेजी देखने को मिल रही है। ये तो हो गया HDFC AMC की बात। अब हम बात करते हैं UTI AMC की। तो UTI AMC के स्टॉक में देखिए चौदह परसेंट की गजब की हमको तेजी देखने को मिल रही है। तेजी क्यों है? तो आज की डेट में देखिए अगेन एक और बड़ी खबर हमको यहाँ पर आती हुई देखने को मिली है।
Tata asset management considers buying 45 percent stake in UTI AMC. तो यहाँ पर दोस्तों टाटा AMC कंसिडर कर रहा है 45 परसेंट स्टेक बाय करने का UTI AMC में। हालांकि टाटा AMC ऑलरेडी यहाँ पर एक स्टेक होल्डर है, I think करीब 2-3 परसेंट के स्टेक उनके पास ऑलरेडी है, लेकिन अपने स्टेक को बढ़ा के वो 45 परसेंट तक यहाँ पर लेके जाने वाले हैं, ऐसा इस रिपोर्ट में आ रहा है। इसी की वजह से UTI AMC के स्टॉक में हमको तेजी देखने को मिली है। तो ये हो गई न्यूज़ की UTI AMC का स्टॉक क्यों भागा। अब यहाँ पर बात करते हैं कि सारे स्टॉक क्यों भाग रहे हैं। अगर आप निपॉन की बात करें तो ये भी भागा है भैया, करीब दो परसेंटेज ये भी देखने को मिल रहा है। aditya birla AMC की बात करें तो ये भी तीन परसेंट के आसपास भागा है। तो जितनी भी लिस्टेड कंपनीज हैं वो क्यों भाग रही है, उसके पीछे क्या रीज़न है AMC की कंपनीज? तो उसके पीछे रीज़न है दोस्तों UTI AMC में ये स्टेक सेल जो हो रहा है, ये जो स्टेक बाइंग हो रही है टाटा AMC के द्वारा। अब ऐसा क्यों? तो डेफिनेटली दोस्तों देखिए इस स्पेस में हमको कंसोलिडेशन होता हुआ देखने को मिल रहा है। आप देखिए यहाँ पर, अगर मैं आपको थोड़ा इसको बड़ा करूँ, थोड़ी ब्लर इमेज है, तो आप देखिए कि यहाँ पर टाटा AMC इसको खरीद रहा है और UTI AMC one of the largest AMC है by AUM asset under management की अगर हम बात करें, करीब कितना है यहाँ पर एम AUM इसका two lakh twenty four thousand crore का, और टाटा AMC का करीब करीब I think ninety thousand crore का AUM है। तो इन दोनों का मिला के यहाँ पर AUM हो जाएगा करीब करीब दोस्तों यहाँ पर टॉप फोर में ये कंपनी जो है हमको आती हुई देखने को मिल जाएगी। मतलब टॉप फोर में टाटा AMC जो है मर्जर एंड एक्विजिशन के बाद हमको आता हुआ देखने को मिलेगा। सबसे पहला SBI, दूसरा ICICI, तीसरा HDFC और चौथा हो जाएगा फिर टाटा UTI। तो यहाँ पर कंसोलिडेशन हो रहा है बेसिकली। यहाँ पर छोटे जो AMCs हैं, जो बड़ी AMCs हैं, एक दूसरे को अगर खरीदती हुई नजर आई तो यहाँ पर पूरे स्पेस में कंसोलिडेशन होगा और जो लिस्टेड कंपनीज हैं उनको फ़ायदा होता हुआ देखने को मिलेगा। और इसी वजह से आप aditya birla की बात कर लीजिए, निपॉन की बात कर लीजिए, आज हमको यहाँ पर पॉजिटिव रैली देखने को मिल रही है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि हमको क्या करना है, क्या हमको AMC stock में बाइंग करनी है? तो डेफिनेटली दोस्तों देखिए, ये इसमें कोई भी हमको डाउट नहीं होना चाहिए कि यहाँ पर जो AMC मार्केट है, यानी कि जो Mutual fund स्पेस है, वो अभी भी अंडर पेनिट्रेटेड है। कैपिटल मार्केट्स की बात करें तो अंडर पेनिट्रेशन है और आगे बहुत ज़बरदस्त ग्रोथ हमको यहाँ पर आती हुई देखने को मिलेगी। जो फाइनेंशियलाइजेशन की थीम है वो बहुत बड़ी थीम बनती हुई देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर डेफिनेटली बाइंग की जा सकती है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन यहाँ पर जो कंपनीज हैं उनमें बाइंग करने में थोड़ा अभी रिस्क क्यों है, क्योंकि यहाँ पर डेफिनेटली कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा है। ठीक है, अभी आप देखिएगा कि जो इंडेक्स फंड्स हैं, जो यहाँ पर ETFs हैं, जो यहाँ पर नए फिनटेक्स आ रहे हैं, वो नए नए अपने प्लान्स स्कीम्स लेके आ रहे हैं। चाहे डेट मार्केट्स की बात करें, चाहे आप इक्विटी की बात करें, हाइब्रिड की बात करें, तो नए नए जो है यहाँ पर स्कीम्स आती हुई लॉन्च होती हुई नज़र आ रही है, जहाँ पर वो लगातार मार्केट शेयर गेन कर रहे हैं। ईजी टू एक्सेस है वहाँ पर, सब चीज़ हमको फिनटेक में देखने को मिलती है। इसी वजह से क्या हो रहा है कि सबसे पहले अगर मैं बात करूँ HDFC AMC की, तो HDFC AMC लगातार आप देखिए कि अपना मार्केट शेयर यहाँ पर लूज़ किया है और इसके बारे में हमने लगातार चर्चा भी करी है। एक साल पहले मैंने आपको बताया भी था कि मैंने क्यों यहाँ पर ये स्टॉक बेचा है, उसमें मैंने रीजंस भी यहाँ पर डिस्कस किए थे। तो अभी भी मेरा यहाँ पर सेम चीज़ है कि मार्केट शेयर यहाँ पर कंपनी लूज़ कर रही है लगातार। नए इन्होंने प्लान्स यहाँ पर लॉन्च नहीं किया, हालांकि अब यहाँ पर लॉन्च करना इन्होंने शुरू किया है, वो चीज़ है। साथ ही साथ अगर आप क्वार्टर के नंबर देखें तो जून के क्वार्टर में भी आप देखिएगा तो कंपनी की सेल्स लगातार पिछले कुछ क्वार्टर से लगातार डिप हो रही है, कंपनी के प्रॉफिट यहाँ पर लगातार डिप हो रहे हैं। ठीक है, यहाँ पर हाल ही में HDFC AMC के जो, जो यहाँ पर लीड कर रहे थे प्रशांत जैन जी, सभी उनका नाम तो जानते ही हैं, यहाँ पर कोई भी इंट्रोडक्शन की रिक्वायरमेंट नहीं है। प्रशांत जैन जी ने यहाँ पर रिज़ाइन कर दिया है और यहाँ पर रिज़ाइन करने के बाद देखिए एक अच्छी चीज़ क्या हुई कि रिज़ाइन करने के बाद ये स्टॉक भागा है। अगर मैं टेक्निकल चार्ट पे देखूँ तो देखिए जब रिज़ाइन हुआ उसके बाद स्टॉक भागता हुआ नज़र आ रहा है। तो कहीं ना कहीं जो लेगेसी यहाँ पर चल रही थी वो कहीं ना कहीं एक ओवरहैंग हो सकता है बन रहा हो, लेकिन ऐसा नहीं, मैं ऐसा बस सिर्फ अज्यूम कर रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि उसी की वजह से स्टॉक भाग रहा है, क्योंकि उनके पीरियड में आपने देखा तो मार्केट शेयर भी लूज़ कर रहा था HDFC AMC का जो है बिजनेस, साथ ही साथ नंबर्स भी यहाँ पर अच्छे नहीं आ रहे थे, प्रॉफिटेबिलिटी डिक्लाइन हो रही थी, एयूएम ग्रोथ नहीं हो रही थी, तो इसलिए हमने यहाँ पर इसको थोड़ा सा कॉशियस एडवाइस इसमें रखी थी। तो अब अगर आप बाय करना चाहते हैं तो आपको ये चीज़ यहाँ पर देखनी पड़ेगी। अभी भी मैं कहता हूँ वेट एंड वॉच कीजिए, अभी बाइंग करने की यहाँ पर कोई जल्दी नहीं है, वेट एंड वॉच कीजिए। एक बार इनके क्वार्टर के नंबर सुधरते हुए जैसे ही नजर आएंगे आपको यहाँ पर दिखने लगेगा कि यार अब यहाँ पर ग्रोथ आ रही है, सेल्स में ग्रोथ हो रही है, एक दो क्वार्टर में लगातार सेल्स ग्रोथ हो रही है, प्रॉफिट ग्रोथ हो रही है, मार्केट शेयर यहाँ पर ये लूज नहीं कर रहे जो कि पिछले कुछ क्वार्टर से लगातार कर रहे हैं। अगर मार्केट शेयर गेन करते हुए नजर आए, अगर ये एयूएम यहाँ पर अपना गेन करते हुए नजर आए, नए फंड्स स्कीम प्लान्स यहाँ पर लॉन्च करें इन्होंने, तो यहाँ पर डेफिनेटली HDFC AMC अभी भी एक बाय है फॉर दी लॉन्ग टर्म, यहाँ पर कोई भी दिक्कत की बात नहीं है। ज़बरदस्त बिजनेस मॉडल है, यहाँ पर कैपिटल मार्केट्स की ग्रोथ तो होना ही होना है। अगर आपको बाइंग करनी है तो आप HDFC AMC में कर सकते हैं, बाकी मैं आपको यहाँ पर रिकमेंड नहीं करूँगा। बाकी आप UTI AMC को तो यहाँ पर tata AMC एक्वायर कर ही रहा है, अगर कभी टाटा AMC का यहाँ पर IPO आया तो उसमें डेफिनेटली हम एनालाइज करेंगे, उसको हम यहाँ पर डेफिनेटली पूरा एसेस करेंगे क्या करना चाहिए। लेकिन आज की डेट में सिर्फ एक ही कंपनी है जिसमें आप निवेश कर सकते हैं, वो भी वेट एंड वॉच मेथड को फॉलो करके। ऐसा नहीं है कि आज के दिन आपने सारा पैसा लगा दिया, क्योंकि यहाँ पर चेक करना पड़ेगा। देखिए दोस्तों, चेक करना ज़रूरी है कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर लॉसेज जो है यहाँ पर अब इंप्रूव होते हुए नज़र आ रहे हैं या नहीं, मार्केट शेयर यहाँ पर जो lose company quarter on quarter कर रही है क्या वो यहाँ पर सुधरते हुए नज़र आ रहे हैं कि नहीं, यहाँ पर क्या कंपटीशन को वो कैसे फेस कर रहे हैं, वो चीज़ देखनी पड़ेगी। इनकी कॉन कॉल में आपको यहाँ पर देखना पड़ेगा क्या यहाँ पर मैनेजमेंट की एस्पिरेशन है, ठीक है, एयूएम ग्रोथ हो रही है नहीं, ये सारी चीज़ें देखनी पड़ेगी, उसके बाद आप यहाँ पर निवेश कर सकते हैं। और मैं अगर बात करूँ तो मैं यहाँ पर Mutual fund को प्ले कर रहा हूँ कैम्स के थ्रू। मुझे लगता है कैम्स यहाँ पर बेनिफिशियरी है। और टाटा AMC की अगर मैं बात करूँ तो I think जो उसका रजिस्ट्रार है टाटा AMC का, वो I think जहाँ तक मैं आ, अगर मैं सही हूँ तो आई थिंक उसका जो रजिस्ट्रार है वो कैम्स ही है, ठीक है, कैम्स है। लेकिन यूटीआई का यहाँ पर रजिस्ट्रार कौन है? के फिनटेक। तो अगर tata amc यहाँ पर इसको बाय करता है UTI AMC को, तो क्या पता यहाँ पर रजिस्ट्रार भी ट्रांसफर होता हुआ नजर आए और कैम्स के पास और बिजनेस भी यहाँ पर आ सकता है, UTI AMC का बिजनेस आ सकता है। तो यहाँ पर कैम्स के लिए मेरे ख्याल से बेनिफिशियरी होना चाहिए। ये मैं सिर्फ अज्यूम कर रहा हूँ, एज पर माई नॉलेज है, इसको आप यहाँ पर ज़रूर वैलिडेट कर सकते हैं इस इन्फॉर्मेशन को। तो कहना चाहूँगा बाइंग करनी है तो आप HDFC AMC को ज़रूर कंसिडर कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर भी आपको हैवी बाइंग नहीं करनी है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी यहाँ पर इसको ट्रैक कर सकते हैं, देखिए मार्केट शेयर क्या यहाँ पर वो इंप्रूव कर पा रहे हैं नहीं। तो ये है दोस्तों पूरी अपडेट इस सेगमेंट के रिगार्डिंग, क्या आपको करना है क्या नहीं करना है। आई होप यहाँ पर मैं आपको थोड़ा बहुत भी आ, आ, जो है एक क्लियर ओवरव्यू दे पाया हूँ, नॉलेज दे पाया हूँ। बाकी आपका डिसीजन आपको क्या करना है क्या नहीं करना। मैं किसी भी AMC stock में डायरेक्टली इन्वेस्टेड नहीं हूँ, मैं यहाँ पर कैम्स में इन्वेस्टेड हूँ। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर एंड चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye. और आपका ओपिनियन क्या है AMC stocks को लेकर कमेंट में जरूर बताइएगा।